विराम चिन भाग तीन आओ बच्चों अर्ध विराम के बारे में पढ़ें अर्ध विराम का प्रयोग समान्यत उपवाक्यों के अंत में होता है सौरब तेज दोड़ता है उसके लिए वह रोज व्यायाम करता है बच्चों यहाँ पर वाक्य सौरब तेज दोड़ता है और वाक्य उसके लिए वह रोज व्यायाम करता है यहाँ दो समान्य उपवाक्य हैं इन दोनों वाक्यों के बीच में अर्द विराम चिन्न का प्रयोग हुआ। आओ बच्चों योजक चिन्न के बारे में पढ़ें। योजक चिन्न का प्रयोग समासिक पदों के तथा शब्दों सा, सी, से पहले किया जाता है। जैसे अच्छा-च्छा, धीरे-धीरे, यहाँ पर अच्छा-च्छा, धीरे-धीरे समासिक शब्द हैं। तो इसलिए इनके बीच में योजक चिन्न का प्रयोग हुआ है। इसी प्रकार, लंबी सी, गोरा सा शब्दों में, सी, सा, से पहले योजक चिन्न का प्रयोग हुआ है। आओ बच्चों, उद्धरन चिन्न के बारे में पढ़ें। बच्चों, उद्धरन चिन्न के दो प्रकार होते हैं। एक, एकहरा, दो, दुहरा। किसी व्यक्ति के उपनाम, पाठ के शीर्षक, पुस्तक, पत्र-पत्रिकाओं के नाम लिखने में, इकहरे उद्धरन चिन्न का प्रयोग होता है। जैसे, आओ बच्चों, आज पाठ विराम चिन्न के बारे में पढ़ें। इस वाक्य में, विराम चिन्न को बताने के लिए, एकहरा चिन्न का प्रयोग किया गया है। आओ बच्चों, इसका दूसरा उदाहरन देखें। कवी राम कुमार शर्मा बादल ने मुझे पुरसकार दिया। इस वाक्य में, बादल कवी के उपनाम को बता रहा है। किसी के कथन को जयों का त्यों उद्रित करने के लिए, दोहरे उद्धरन चिन्न का प्रयोग होता है। जैसे, नेता जी सुभाष चंद्रबोस ने कहा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूँगा। तो इस वाक्य में, नेता जी सुभाष चंद्रबोस के कथन को जयों का त्यों उद्रित करने के लिए, दोहरे चिन्न का प्रयोग किया गया है।